वेलकम गाईज, वेलकम चुआ योट्योब चैनल, आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे प्रोफिटेबल ट्रेडिंग के स्टाइल्स कौन कौन से हैं, मतलब आप किसी भी तरीके से ट्रेड करते हो, बैसिकली उसके कैटेगराइजेशन क्या है, इस तरीके के ट्रेड होते हैं, और कौन से कितने प्रोफिटेबल हैं, जब आप ट्रेड करते हो, तो उन स्टाइल्स को फॉलो करके आपका जो रेसियो है, जैसे आपका जो विनिंग स्ट्राइक है, उसको आप कितना बढ़ा सकते हो, जैसे आपने जो भी ट्रेड किया है अब तक, उसमें की एक 60%, 90%, तो इन चीजों को किस तरह से, अगर आपकी एकुरेसी 60% है, आप 80 तक कैसे ले जा सकते हैं, कौन से उस तरह की ट्रेडिंग है, जिसमें आप उन चीजों को फॉलो करके आप अपनी एकुरेसी को बढ़ा सकते हैं, तो सबसे पहले उन ट्रेडिंग स्टाइल्स को हमें समझना होगा, फिर उन ट्रेडिंग स्टाइल्स में क्या पॉजिटिव, उसके प्रोज क्या है और कॉन क्या है, उन दोनों चीजों को समझना होगा, ठीक है, तो हम लोग एक-एक करके बाग करते हैं, दीखे सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग होती है, ट्रेडिंग, ठीक है, तो जो एक तरीका हुआ ट्रेडिंग का, वो है ट्रेडिंग, सेकेंड, काउंटर ट्रेडिंग, ठीक है, एक-एक करके इन चीजों को हम लोग देखेंगे भी, कि उसमें क्या प्रॉबल्लम है, कहां पर एकुरेसिक कम होने के रीजन क्या है, रहे होंगे या फिर आप counter trading कर रहे होंगे या फिर आप रेंस trading कर रहे होंगे ठीक है अब देखे सबसे ज्यादा जो profitable होने के chances होते हैं सबसे ज्यादा वो है trend trading में तो आप अगर 10 ट्रेड लेते हैं ठीक है आप एक week में one week में मानलों आप 10 trades लेते हैं तो अगर आपकी accuracy 50% हो आपका problem यहां है कि आप या तो counter trends पर जा रहे हो या फिर range पर जा रहे हो क्योंकि trend trading ठीक है trend trading market trending कम समय के लिए होता है लेकिन जो highly profitable trades होते हैं वो trend trading के अंदर आते हैं ठीक है तो अगर आप 10 trades लेते हो तो आपको करना चाहिए कि आपको जो में focus होना चाहिए वो trend trading पर होना चाहिए तो 10 trades में से आप कोशिस आपको यह देखे वैसे तो master करने के लिए आप counter trading और range trading अगर आप expert है pro level पर आप trade कर रहे हैं तब तो वैसे आपको इस चीज़ के बारे में सोचने के ज़़ूरत ही नहीं है कि trading के इसपे करनी है आप किसी भी तरीके से profitable हो ही जाओगे ले हम लोग सबसे पहले उसको discuss करते हैं तो देखे एक चीज़ है कि 10 trades में से जब आपको trades लेने हो तो आपके 10 trades में से 6 to 7 trades जो होंगे उन वो trend trading में आप जब allocate करेंगे तो आपके chances काफी बढ़ जाएंगे या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा problem है 30-40% accuracy आ रही है तो आपको ज्यादा से ज्यादा trend trading करनी चाहिए तो आपका जो profitable होना वो भी consistent basis पे वो चालू हो जाएगा ठीक है अब हम लोग एक एक चीज़ करके देखते हैं कि ठीक है trend trading जब हम करते हैं वो क्यों profitable है अगर profitable है तो क्यों है उसके बाद देखेंगे counter trend में क्या problem है क्यों यहाँ पर accuracy लोग होती है और third range trading को भी देखेंगे ठीक है तो एक एक करके हम लोग इन चीज़ों को समझते हैं देखे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि trend trading में क्या चीज़े है ठीक है फॉस्ट है trend trading अभी के trend trading में profitable होने के chances क्यों है किसी भी stock में आप trade करते हो इस तरीके से ऊपर ज basically higher highs ठीक है और higher lows की sequence देख रहे हो और उसके बाद आप trend में तो जब भी market retrace कर रहा है आप उस जगह पर आपकी entry हो रही है और आप profitable होते जा रहे हैं क्योंकि market क्या कर रहा है कि एक sequence मतलब एक trending market यसे हम आप कह सकते हैं trending market में इस level से अगर आप एक एक सही level यह है और आप यहां से bounce back करता है market तो आपके stop losses जहां भी होंगे उसके hit होने के chances काफी कम होते हैं ठीक है लेकिन जब आप counter trend trades करते हो तो देख कि दोनों में difference क्या है मैं एक बार यह से पूरा इधर करके मैं बताता हूँ दोनों में difference को समझे कि है क्या और क्यूं problem होते है यह है trend trading ठीक है trend trading और यहां है counter trend range की बात हम लोग इसके बात कर लेंगे अब इन दोनों के difference को देखें दोनों के structures को भी समझना है अब आप देखें कि सबसे पहले stock अगर उपर से हम लोग देख रहे है market एक downtrend में है ठीक है और इस तरीके से market में movement है और उसके बाद जब वापस से stock उपर के level पर आता है और जब आप यहां पर sell करते हैं तो आपन यह देखा हुआ है कि market में एक जो trend है वो negative है ठीक है flow जो है वो downward है उसके बाद जब आप देख रहे हैं कि इसका momentum fed हो रहा है ठीक है यहां पर आप price action के concepts जो आपने सिखा है उन चीजों को आप लगा सकते हैं तो आप जब देखते हैं कि ठीक है market में इसका जो momentum है वो weak हो र होगे यह sell side का है sell entry होगे आपके stop losses यहां होंगे targets यहां पर होगे ठीक है अभी हम लोग इस techniques पर नहीं जाएंगे यह techniques सारे professional techniques है जब आप price action को master करते हैं तो आप इन techniques को अच्छे से समझ सकते हैं लेकिन हम लोग अभी यह बात कर रहा है कि क्यो profitable है और इस से opposite क्या हो जाता है counter trend में तो जो आप लेते हैं आप अपने सारे logics को आपने यहां पर apply किया सारे parameters को देखा आप आपने सारे concepts को यहां पर लगाया आपके जो setup के जितने भी rule है आपने लगाया और आपने entry यहां पर ली तो आपके इस trade को perform होने के chances 70 to 80% even आप 90% तक क्या सकते हैं इसकी accuracy हो क्या कर रहे हो कि basically एक trend के साथ हो आपको पता है trend negative है इस selling में momentum है काफी ज्यादा retracement है जो pullbacks है वो कम आ रहे हैं तो छोटी-छोटी चीजों को आप जब यहां पर पूरा plan out करते हो और इन सारी चीजों को लिखते हो तो आपको समझ में आएगा कि ठीक है और आपके सारे setups logics complete होते हैं तो आप trade ले दो तो इसके profitable होने के chances काफी high होते हैं लेकिन इसके opposite इसके opposite counter trend trends को देखे मार्केट में ठीक है पहले से negativity है selling आई है अब वापस से यहां भी flow negative है ठीक है अब इसके बाद market यहां से buying इस तरीके से आती है ठीक है अब आप यहां पर क्या करना चाह रह इसमें जैसे आप देख रहे हो कि flow negative है जो flow है वो negative है आपको क्या करना चाहिए था आपको यहां पर यहां पर देखो इसमें क्या करना था selling आप इसमें selling करना चाह रहे थे लेकिन आप इस यह वाले पार्ट को देखे counter trend में तो आप counter trend का मतलब क्या है आप कहीं से support को identify कर र ठीक है तो यह है counter trend अब आप क्या कर दो कि ठीक है यहाँ पर aggressive momentum हमें मिले आपको पता है कि किसी एक particular level से जहाँ पर यह पहले से एक support था यह breakdown हुआ है और उसके बाद market जब दुबारा यह swing है जहाँ पर support का breakdown हुआ है दुबारा जब market इस level पर आएगा तो यहाँ पर आपको selling दिखेगे ठीक है तो यहाँ पर तो हम लोग बात कर रहे हैं कि counter trend trading तो अगर हम लोग trend trading हम लोग को अगर यहाँ पर करना होता तो हम लोग किसी एक particular level से selling यहाँ से लेते या फिर यहाँ से लेते ठीक है लेकिन जब counter trend कर रहे हैं तो हम लोग क्या चाहिए बाइंग चाहिए तो buying हम लोग क्या करेंगे support से करेंगे तो जब हम लोग यहाँ पर आप buying करते हैं तो सबसे ज़्यादा problem क्या होती है कि आपके सारे setup जब आप सारे setup आप buy side के तरफ से लगाओगे आपको दिखेगा कि ठीक है यहाँ पर एक breakout है आप stop losses को यहाँ पर रखोगे टार्गेट्स यहीं होंगे ठीक है देखे टार्गेट्स हर एक trade में दो तरीके के होते हैं एक होते हैं fix target और दूसरे होते हैं कि target जहाँ fix नहीं किया जा सकता है इन दोनों पर एक काफी detailed video मैंने बनाई है आप चाहें तो उसे देख सकते हैं description में मैं उसका link भी देदूँगा जिससे आप पता कर सकते हैं कि targets जो है वो fix किस scenario में किये जा सकते हैं किस scenarios में नहीं किये जा सकते हैं तो अब हम लोग बात कर रहें कि ठीक है यहाँ पर हम लोगों ने यहाँ पर आप समझे कि आपकी entry buy side क्यों हुई stop losses यहाँ है तो market को आप देखोगे कि इस तरीके से फिर से market आपके SL को hit करके दुबारा फिर bounce back करके यहाँ जाएगा तो इसके पीछे reason क्या है reason को समझना काफी important है क्योंगे सिर्फ rule चीजों को rule की तरह आप देखेंगे हमें लेना चाहिए लेकिन हम लोग क्या कर रहे है कि यहाँ पर buy की सोचरे तो basically होता क्या है कि देखें अगर आप अगर आपको यहाँ से sell करनी है देखें sell करनी है तो आपको क्या चाहिए कि आपको चाहिए कि जादा से जादा जो हैis supply activity हो तो बाएंग, अब देखिए selling यहां से भी हो सकती है selling यहां से भी हो सकती है ध्यान से इस चीज को समझेगा selling इस लेवल से भी selling हो सकती है यहां से भी selling हो सकती है यह जरूरी नहीं है कि market उपर यहां जाता है ठीक है? आप कई बार अगर आप trades करिए आपको आप जितना ज्यादा आप trade करोगा आपको पता होगा कि कभी इसी लेवल से market में fall आजाता है कभी दुबाड़ा इसी लेवल से fall आएगा कभी-कभी market में यहां पड़ा movement होगी वहां से fall आएगा तो किसी भी एक level से जब fall आता है तो आपको क्या समझना है वहाँ पर कि किस लेवल से फॉल होगा तो यहां तो आपको मैंने आपको कोड रिलेसंस के अलग से वीडियो डाल रखें आप उससे देख सकते हैं कोड रिलेसंस जब आप करेंगे सेक्टर की सप्लाई बहुत जादा हो किसी भी चीज का और डिमांड बर रहा हो तो जहां जहां ब्रेक आउट देखेंगे आप समझेए इस चीज को यहां पर क्या है ब्रेक आउट जहां भी बायर्स मिलेंगे बायर्स का ब्रेक आउट आप क्या करेंगे वहां पर करेंगे सेल आप सोच सारे ऐसे लोग हैं जो बाई करने के लिए रेडी हैं यही वो पॉइंट है जहां पर आप सेल करोगे आप फिर से दुबारा आपको बाइंग दिखेगी फिर आप क्या करोगे सेल करोगे तो इसलिए होता है कि आपके जो प्रॉपर स्टॉप लॉसे ना वो मांकेट हिट कर देता है उसके बाद ऊपर चला जाता है इस चीज़ को आपको समझना है क्योंकि ब्रेक आउट ब्रेक आउट जो बार बार आपको दिख रहा है यह ब्रेक आउट पर अगर आप भी यहां जब जब दिखेगा तब तब आप आप इसलिए क्या है कि यहां पर बार बार आपको ट्रेंड इंड को ब्रेक डा इस तरह से अगर आप देखो, तो market क्या कर रहा है, अपने support, जो support है वो resistance बनता जा रहा है, इस तरीके से market, इस sequence में market नीचे चला जाएगा, इसमें stop losses के hit होने के chances काफी कम होते हैं, इसमें ज्यादा होते हैं, और जो logic है इसके पीछे वो मैंने आपको बताया, कि reason क्या है, reason यही है कि हर एक जो demand है आपके लिए, वहाँ पर ready है supply करने के लिए, अगर आप इस चीज को समझ रहे हैं, तो आपको यह पता होगा कि counter trading में थोड़ी से problem क्यों बाती है, ठीक है, दो चीज हम लोग देखें, third हम लोग वो भी देख लेते हैं, range, range के topic को भी देख लेते हैं कि range में क्या है, फिर इस एक के pros को देखें, हम लोगों ने, cons को भी देखा, इसके pros और cons को भी देखा, third जो है range trading, उसमें भी समझते हैं कि उसमें क्या problem है, और क्या चीज होती है, अब देखें, ये चीजे मैंने कई बार बता भी रखें, जब आप range trading करते हो, तो basically आप क्य कर रहे हो, एक range को, ठीक है, range का मतलब क्या है, एक compact, एक compact structure, ठीक है न, जिसमें आप एक parallel line अगर draw करो, तो फिर उसे आप range करते हो, ठीक है, लेकिन इसमें problem क्या है न, कि इसमें pin bars कभी काफी जादा हो, आते हैं, आप देखोगे, यहाँ पर एक shooting star दिखेगा आपको, Wicks होंगी, बड़ी-बड़ी Wicks होंगी, तो होता क्या है, कि देखे, अगर कोई structured line है, उसके उपर, obvious है कि कई सारे stop losses होंगे, ठीक है, obvious है कि कई सारे stop losses होंगे, अब stop losses होने से होता क्या है, होता यह है कि अगर इन सभी जगों पर stop losses हैं, तो यह चीज़ पता है, market makers को, और व लिक्विडिटी मिलते हैं, जैसे आपको मालो, आपको buy करना है, ठीक है, आपको पता है, आपको buy करना है, आपको इतने shares buy करने हैं, ठीक है, और यह एक range है, तो आप कहां पर buy करोगे, breakout पर buy करोगे, क्या, answer है नहीं, आप support level पर, और आपको orders मिलेंगे कहां, आप यह सोचो जब कोई ready होगा, फिर से वही चीज़, जब कोई ready होगा, buy करने के लिए, मतलब जब demand generate होगा, तभी तो आप sell कर सकते हो, और जब कोई sell करना चाह रहा होगा, तभी तो आप buy करोगे, आप अगर accumulate करना चाह रहे हो, इतने shares को, 1 lakh share को, तो आप क्या करना चाह रहे हो, तो sell क करने के लिए ready कौन है, आप जिस भी टेकनिक से आप जानते हो, क्या यहाँ पर आप breakout आता है, तो आप sell करना चाहते हो, क्या, answer है नहीं, आप sell कहा करते हो, आप सोच के देखे, आप sell करते हो, इस line के नीचे, जब breakdown होता है, तो यही पर आपको लगता है, कि एक support का breakdown हुआ, और आप यहाँ पर sell करते हो, अब यही जो है, इस level से, जिने accumulate करना है, वो buying करके उपर आ जाते हैं, ठीक है, और market उपर की तरफ चला जाता है, तो एक series of, series of orders, एक series of order flow, जो ready है sell करने के लिए, उनके सारे orders को consume करके market उपर चला जाता है, यही situation है, selling side के लिए, ठीक है, तो ह आप देखिए, कि हम लोगों ने अभी, तीन चीजों को देखा, ठीक है, हम लोगों ने trend को भी देखा, counter trend को भी देखा, और range trading को भी देखा, इसलिए, जो accuracy है, या फिर आप कह सकते हो कि, जो profit होने के chances ज्यादा है, वो इसमें काफी high है, इसमें, इसके comparison में, medium, यहाँ पर approach है, अगर आप professional है, अगर आप बहुत अच्छे से counter trend trading भी जाते हैं, तो आप इसमें भी profitable हो सकते हैं, आप range trading में भी profitable हो सकते हैं, लेकिन जब आप शुरुवात कर रहे हैं आप जरनी की, तो आप trend trading को दूनगे, तो अगर आप trend में, और maximum जो profits होते हैं, वो trend में, क्योंकि market इस तरह से अगर breakout किया, वापस अगर किसी level पर support लेके bounce होता है, आपको यह नहीं पता, कि जब market trend में हो कितना चला जाएगा, यहीं वो targets हैं, जो fix नहीं होते हैं, और इसमें maximum profits होते हैं, लेकिन counter trend में क्या है, किसी एक level से आप अगर यहां से buy करने की सोचते हो, आपको प इन तरह के trading styles को हम लोगों ने रेखा, और depend करते हैं, अगर आप शुरुवात कर रहे हो, तो आप trend trading को करें, यह काफी easy है, आपको शुरू में profitable हो जाएंगे, उसके बाद आप counter trends और trends trading में जाएए, आपको यह वीडियो अगर useful लगी हो है, आप इसे आपने को सीखा है, त कर दो है आप कर दो लगजिक्तर कर दो है।